हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? आइए शुरुआत करते हैं आज के विषय की। हम लोग पढ़ रहे हैं B.Ed 1st year के बारे में और हम लोगों ने यूनिट थर्ड स्टार्ट की थी, जिसमें हम लोग आज पढ़ने वाले हैं त्रिभाषा सूत्र, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला जो है वो आपका क्या है। देखिए, त्रिभाषा सूत्र आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि त्रिभाषा सूत्र क्या है या फिर त्रिभाषा सूत्र का इतिहास क्या रहा है। तो इस तरीके का क्वेश्चन जो है आपका आ सकता है। त्रिभाषा सूत्र का वर्णन कीजिए। त्रिभाषा सूत्र, क्योंकि हमारा जो देश है वो क्या है, मल्टी लैंग्वेज देश है कि हमारे देश में बहुभाषी है, ठीक है, बहुत सी भाषाएं हमारे देश में बोली जाती है। 22 भाषाओं को जो संविधान की 8वीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त है और उसी के लिए हमारे जो यहाँ पर त्रिभाषा फॉर्मूले की जरूरत पड़ी, क्योंकि अलग-अलग राज्य के अंदर अलग-अलग भाषाएं बोली जाती है और एकता बनाए रखने के लिए जो है हमें दूसरी लैंग्वेज भी जो है वो आनी चाहिए, ताकि हम उनकी भाषा को समझ सके, अपने विचारों को वहां तक पहुंचा सके और उनके विचारों को प्राप्त कर सके। तो अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाने का जो माध्यम होता है आपका, वो भाषा ही होता है, ठीक है। तो बात करते हैं त्रिभाषा फॉर्मूले की कि त्रिभाषा फॉर्मूला क्या है, त्रिभाषा सूत्र क्या है। सबसे पहले बात करते हैं कि त्रिभाषा फॉर्मूले की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्यों इस त्रिभाषा सूत्र की आवश्यकता पड़ी। देखिए कि भारत में त्रिभाषा सूत्र की आवश्यकता किस लिए है कि भारत में भाषा समस्या अत्यंत जो है विकट है, बड़ी समस्या है। एक हमारे देश में कई भाषाएं बोली जाती है और यहाँ विभिन्न वर्गों के लोग निवास करते हैं। इतनी विभिन्नता के बावजूद यहाँ पर एकता बनी हुई है और भाषा एक दूसरे से संबंध स्थापित करने का महत्वपूर्ण तत्व है। एक दूसरे से संबंध स्थापित करने का जो है सबसे अच्छा जो माध्यम होता है वो कौन होता है, वो, वो भाषा ही होती है, ठीक है। भाषा के इतिहास को सभ्यता का इतिहास कहा जाता है कि जितना पुराना सभ्यता का इतिहास है किसी भी सभ्यता का, उतनी ही पुरानी क्या है वहां की भाषा है। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा जो है वो दिया गया है, ठीक है। आगे बात करते हैं इसके बाद कि और क्या इतिहास जो है हमारी भाषा त्रिभाषा फॉर्मूले का रहा है। राष्ट्र की आवश्यकताओं तथा संविधान की आवश्यकताओं के अनुरूप, राष्ट्र की आवश्यकता और संविधान की आवश्यकता के अनुरूप शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर पढ़ाई जाने वाली समस्याओं पर केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद सी ए बी ई ने सन उन्नीस सौ छप्पन में विचार विमर्श करके त्रिभाषा सूत्र जो है वो प्रस्तुत किया और केंद्र शिक्षा सलाहकार परिषद के द्वारा प्रस्तुत भाषा सूचना पर सन उन्नीस सौ सड़सठ में इसके सरलीकरण के रूप में स्वीकृति जो प्रदान कर दी। जो भाषा फॉर्मूला जो दिया था उसको और आसान बनाया जाए, ऐसा कहा गया केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद के द्वारा। कब? सन उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में।
इस सूत्र के लागू करने की दिशा में किया गया दोषपूर्ण नियोजन तथा संकल्प के अभाव में भाषा समस्या को और भी दयनीय स्थिति में जो है पहुंचा दिया गया। और इसी के कारण कोठारी आयोग ने भाषाओं के प्रश्न पर विचार करते हुए कार्यकारिणी त्रिभाषा सूत्र प्रस्तुत किया। एक कार्यकारी त्रिभाषा सूत्र जो प्रस्तुत किया कि जो त्रिभाषा फॉर्मूला जो हमारे दिया गया था उसको हम लोग जो है ठीक से अप्लाई नहीं कर पाए, जिसकी वजह से जो भाषा सिखाने का जो हमारे स्कूलों का जो माध्यम था उसको जो हमने और भी जो है और भी नीचे के स्तर पर हम लोग ले गए। और इसी के लिए कोठारी कमीशन ने जो है कि त्रिभाषा फॉर्मूला के लिए अपनी जो सिफारिश की, अपनी एक कार्यकारी जो है त्रिभाषा सूत्र जो प्रस्तुत किया किसने, कोठारी आयोग के द्वारा। कोठारी आयोग की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ और उन्नीस सौ छियासठ के दौरान हुई थी। उन्नीस सौ छियासठ में कोठारी आयोग ने अपनी अपनी जो है प्रस्तुति दी थी, अपनी रिपोर्ट पेश की थी, अपना विवरण पेश किया था। कोठारी आयोग जो है मुदालियर आयोग के सुझावों की समीक्षा करने के लिए जो है कोठारी आयोग का गठन किया गया था। ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। त्रिभाषा सूत्र, त्रिभाषा सूत्र का शब्दार्थ है कि तीन भाषाओं वाला सूत्र, कि एक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति को भारत के अंदर तीन भाषाएं जो है आनी चाहिए। केंद्रीय शिक्षा परामर्श बोर्ड ने सेकेंडरी आयोग के सुझाव का समर्थन किया और सन उन्नीस सौ छप्पन में त्रिभाषा सूत्र का जो है निर्माण किया, ठीक है। सन उन्नीस सौ छप्पन में त्रिभाषा सूत्र का निर्माण किया किसके द्वारा, केंद्रीय शिक्षा परामर्श बोर्ड के द्वारा, ठीक है। तो तीन भाषा पढ़ानी होगी। सबसे पहले जो भाषा वो क्या है, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूँ, इसको ऊपर देखने की आपको जरूरत नहीं। सबसे पहले क्या है कि आपको मातृभाषा या फिर जो आपकी प्रदेश की भाषा, जो आपके राज्य की भाषा, वो आनी चाहिए। दूसरी बात ये कही गई कि जिन जो हिंदी भाषी राज्य है वहां पर दूसरे राज्यों की भाषा पढ़ाई जाए और जो राज्य जो हिंदी भाषी नहीं है वहां पर हिंदी को जो दूसरी भाषा के रूप में पढ़ाया जाए, ठीक है। तीसरा कहा गया कि अंग्रेजी या फिर अन्य कोई यूरोपियन जो लैंग्वेज है वो आप लोगों को जो है आनी चाहिए। तो इस तरीके से त्रिभाषा फॉर्मूला जो है काम करेगा, ठीक है। मुख्यमंत्री सम्मेलन में उन्नीस सौ इकसठ तथा राष्ट्रीय एकता परिषद द्वारा त्रिभाषा सूत्र का समर्थन किया गया और इसी के अनुसार लोकसभा ने सन उन्नीस सौ तिरसठ में भाषा बिल जो है पास कर दिया। लोकसभा के द्वारा सन उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर भाषा का बिल पास किया गया। नेक्स्ट आगे बात करते हैं इसके बाद कि त्रिभाषा सूत्र को लागू करने के लिए कुछ समस्याएं पैदा हुई, कुछ समस्याएं आई। वो समस्या क्या क्या थी, देखो कि स्कूल पाठ्यक्रम में भाषा के बोझ के प्रति विरोध उत्पन्न होने लगा, ठीक है। कि स्कूल के पाठ्यक्रम में कहा गया कि पहले ही हम लोग बच्चों को बहुत ज्यादा सिखा रहे हैं कि तो इससे क्या होगा, एक एक्स्ट्रा एक और लैंग्वेज सीखने से बच्चे के ऊपर क्या होगा, प्रभाव पड़ेगा, बच्चे के ऊपर बर्डन होगा, ठीक है। तो स्कूल पाठ्यक्रम में जो इसको बोझ समझने लगा। दूसरी बात है कि हिंदी भाषी क्षेत्रों में एक अतिरिक्त आधुनिक भारतीय भाषा के अध्ययन के लिए अभिप्रेरणा का अभाव था, ठीक है। जो क्षेत्र क्या थे, हिंदी भाषी जो क्षेत्र थे, उनको ये समझा नहीं पा रहे थे, हम लोग उनको मोटिवेट नहीं कर पा रहे थे कि आप लोगों को एक और लैंग्वेज जो वो सीखी जाए, तो उस वो जो एक अभाव हमारा रहा है, एक समस्या हमारे लिए रही है।
थर्ड बात कही गई कि हिंदी भाषिक क्षेत्रों में हिंदी के प्रति विरोध उत्पन्न होना, ठीक है, कि हिंदी के प्रति कि आप लोगों को हिंदी ना छोड़, हिंदी को छोड़कर कोई और लैंग्वेज जो हम लोग सिखा रहे हैं तो उसके प्रति जो एक विरोध पैदा हो गया। फिर है कि पांच या छह वर्ष तक क्लास छह से बारह क्लास तक दूसरी और तीसरी भाषा के शिक्षण में बहुत ज्यादा जो है व्यय होना, और जो हम लोग छठी से बारहवीं तक जो है जो लैंग्वेजों को जो हम बढ़ा रहे, बढ़ावा दे रहे थे, जो हम त्रिभाषा पूर्ण अपनाई कर रहे थे, उसकी वजह से क्या हो गया कि पाँच छः साल तक हम लोग जो है अलग अलग क्लास के लिए जो है अलग अलग तरीके से जो है लैंग्वेजेस सिखा रहे थे, जिसके लिए हमें क्या हो कि उस लैंग्वेज का टीचर भी जो हमें चाहिए, और इसीलिए क्या है बहुत ज़्यादा खर्च इसके ऊपर हो रहा था। तीसरी बात, तीसरी भाषा की शिक्षक के लिए अपर्याप्त सुविधाएं होना, तो त्रिभाषा सूत्र में दोषपूर्ण योजनाएं बनाना, ठीक है। एक तो ये कि त्रिभाषा तीसरी लैंग्वेज जो हम लोग सिखा रहे हैं कि उस लैंग्वेज के जो टीचर थे वो हमारे विद्यालयों के अंदर जो उपलब्ध नहीं थे, और दूसरी बात ये कि उसके लिए त्रिभाषा फॉर्मूला को सिखाने के लिए जो है जो योजनाएं जो सरकार के द्वारा बनाई जा रही थी वो गलत तरीके से बनाई जा रही थी, उसको अच्छे से पेश नहीं किया जा रहा था, ठीक है। नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं इसके बाद कि कोठारी आयोग ने क्या क्या सुझाव दिए त्रिभाषा सूत्र के बारे में। उन्नीस सौ चौसठ छियासठ के दौरान जो है कोठारी आयोग आया था कि निम्न प्राथमिक स्तर पर एक भाषा मातृभाषा अथवा प्रादेशिक भाषा पढ़ाई जानी चाहिए, कि जो निम्न प्राथमिक जो स्तर है, जो पहली और दूसरी कक्षा है, वहां पर मातृभाषा में जो बच्चों को शिक्षा दी जाए। दूसरा है उच्च प्राथमिक स्तर पर दो भाषाएं मातृभाषा अथवा क्षेत्रीय भाषा और संघ की राजभाषा अथवा स्वराज्य भाषा जो है पढ़ाई जानी चाहिए। यानी कि जो उच्च प्राथमिक जो स्तर है थ्री थर्ड फोर्थ और जो फिफ्थ की जो कक्षाएं हैं उनके अंदर जो है दो भाषाएं जो यहाँ पर सिखाई जानी चाहिए, या तो कौन सी मातृभाषा और उसके साथ जो राज्य की जो भाषा संघ की जो भाषा वो सिखाई जानी चाहिए। तीसरी बात है कि निम्न माध्यमिक स्तर पर कक्षा आठवीं से दसवीं तक तीन भाषाएं मातृभाषा अथवा क्षेत्रीय भाषा संघ की राजभाषा अथवा सह सहायक भाषा एवं क्षेत्रीय भाषा अथवा विदेशी भाषा जो है वो पढ़ाई जानी चाहिए। यानी कि अब यहाँ पर क्या है, अपनी मातृभाषा के साथ साथ राज्य की भाषा और साथ में विदेशी भाषा यानी कि यूरोपीय भाषा को भी जो है पढ़ाया जाए। नेक्स्ट, शिक्षा का माध्यम सभी स्तरों पर जो है क्षेत्रीय भाषा ही होनी चाहिए। जिस लैंग्वेज में लोग बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं वो क्या होनी चाहिए, वो आप लोगों की मातृभाषा या फिर आपके क्षेत्र के आपके एरिया की भाषा जो है वही होनी चाहिए। ये सब सुझाव किसके द्वारा दिए गए, ये सुझाव कोठारी आयोग के द्वारा दिए गए त्रिभाषा फॉर्मूले के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आगे आते हैं कि मुदालियर आयोग ने भी कुछ अपने सुझाव दिए इसके लिए। तो मुदालियर आयोग के सुझाव क्या थे? उन्नीस सौ बावन में ईस्वी में डॉक्टर मुदालियर की अध्यक्षता में एक आयोग का नियुक्ति की गई थी और इस आयोग का संबंध जो माध्यमिक शिक्षा के साथ इस आयोग ने अपना प्रतिवेदन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में जो प्रस्तुत किया था। यह बात हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि माध्यमिक शिक्षा के लिए जो इस आयोग का गठन किया गया था इसको माध्यमिक शिक्षा आयोग भी जो हम लोग कहते हैं, ठीक है। और ये विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के बाद जो ये आयोग आया था। मुदालियर आयोग ने के माध्यम से आयोग ने माध्यम स्तर पर भाषा समस्या तथा शिक्षा के माध्यम पर विचार करने तो कुछ सुझाव दिए हैं। सबसे पहले इन्होंने कहा कि मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा शिक्षा, शिक्षक माध्यम के रूप में, ठीक है, जो प्रादेशिक और मातृभाषा जो शिक्षक भाषा और शिक्षक के माध्यम के रूप में काम करेगी। सामान्य रूप से माध्यम, सामान्य रूप से माध्यमिक स्तर पर मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा को में शिक्षा देनी चाहिए और परंतु भाषाई अल्पसंख्यकों को केंद्र शिक्षा परामर्श बोर्ड के अनुसार जो विशेष शिक्षा जो है देनी चाहिए, ठीक है। इन्होंने कहा कि मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा जो है शिक्षक माध्यम के रूप में जो प्रयोग कर सकता है और सामान्य रूप से माध्यमिक स्तर पर जो है मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा को शिक्षक का माध्यम बनना चाहिए। यानी कि माध्यमिक स्तर पर तक जो शिक्षा का जो माध्यम हो टीचर के लिए वो क्या हो, वो होना चाहिए आप लोगों का क्या, मातृभाषा पर प्रदेश की भाषा। परंतु जहां पर भाषाई अल्पसंख्यक है वहां पर केंद्र सरकार के जो परामर्श के अनुसार जो उन लोगों को शिक्षा जो है किस लैंग्वेज के अंदर देनी है वो डिसाइड किया जाए। नेक्स्ट, इसके बाद आगे आया कि मिडिल स्कूल स्तर पर दो भाषाएं प्रारंभ करना। पहली बात कही गई कि मिडिल स्कूल के अंदर दो भाषाएं होनी चाहिए, कि प्रत्येक बच्चे को कम से कम दो भाषाएं पढ़ानी चाहिए, अंग्रेजी और हिंदी। निम्न स्तर यानी कि निम्न माध्यमिक स्तर पर कक्षा पांच से आठवीं के अंत तक, निम्न माध्यमिक स्तर के अंत पर प्रारंभ की जानी चाहिए और दोनों भाषाओं की शिक्षा एक ही वर्ष पर एक साथ प्रारंभ नहीं करनी चाहिए। यानी कि पांचवीं से आठवीं तक दो लैंग्वेज बच्चे को आनी चाहिए, लेकिन दोनों लैंग्वेजेस को जो है एक साथ शुरू ना किया जाए। दूसरी बात, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर या हाई सेकेंडरी स्कूल टेन प्लस टू तक जो है दो भाषाओं को अनिवार्य अध्ययन कर देना चाहिए। अब दसवीं कक्षा के बाद जो है दो भाषाओं को जो है अनिवार्य रूप से पढ़ाया जाना चाहिए। फिर है उच्च माध्यमिक स्तर पर क्लास नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं तक जो है दो भाषाओं का अनिवार्य होना चाहिए, तो उनमें से एक मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा होनी चाहिए। दो लैंग्वेज जो है कंपलसरी होनी चाहिए, जिनमें से एक क्या हो, एक आपकी राज्य की भाषा यानी कि आपकी मातृभाषा होनी चाहिए। थर्ड, हिंदी का स्थान। माध्यमिक शिक्षा आयोग ने सुझाव दिया कि स्कूल में हिंदी का अध्ययन जो है अनिवार्य होना चाहिए। ये सब जो है मुदालियर आयोग के द्वारा जो है सुझाव दिए गए थे, माध्यमिक शिक्षा आयोग के द्वारा ये सुझाव दिए गए थे। नेक्स्ट आते हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा क्या सुझाव दिए गए। देखो, विश्वविद्यालय आयोग द्वारा त्रिभाषा सूत्र के माध्यम संबंध में दिया गया सुझाव उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में आजादी के बाद जो है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग आया था। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई और इसके अध्यक्ष डॉक्टर राधा कृष्णन थे। इससे पहली बार इस बात पर जोरदार वकालत की कि उच्च स्तरीय शिक्षा का माध्यम छात्र की मातृभाषा हो, परंतु कुछ तक, समय तक अंग्रेजी चलते रहे, परंतु या लगातार चलता रहे। ठीक है, उन्होंने कहा कि जो बच्चे की जो शिक्षा का जो माध्यम होने चाहिए कि वो क्या होनी चाहिए, वो आप लोगों की मातृभाषा होनी चाहिए, लेकिन अगर हम लोग चाहें तो कुछ समय के लिए जो है अंग्रेजी भी जो है चला सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा, या फिर आगे भी जो ये लगातार चलती रहे। ठीक है, नेक्स्ट, क्यों देखो इन्होंने साफ किया है कि इसने पहली बार इस बात की जोरदार वकालत की कि उच्च स्तरीय शिक्षा का माध्यम छात्र की मातृभाषा हो, परंतु कुछ समय तक अंग्रेजी चलती रहे।
ठीक है, परंतु यह लगातार चलती रहा। ठीक है, परंतु यह लगातार जो है चलता रहा। इन्होंने ये भी यहाँ पर स्पष्ट कर दिया कि उन्होंने मात-, हिंदी को मातृभाषा या फिर मातृभाषा को जो है शिक्षा का माध्यम बनाने की बात कही गई। किसके द्वारा? डॉक्टर राधाकृष्ण के द्वारा, जो इस आयोग के क्या थे, अध्यक्ष थे। ठीक है, नेक्स्ट, विश्वविद्यालय आयोग का यह सुझाव है कि त्रिभाषा सूत्र को लागू किया जाना चाहिए, परंतु आयोग ने इसे उच्च स्तर पर लागू करने से विद्यार्थियों पर भाषा का बोझ अत्यधिक बढ़ जाएगा, जिससे परिणाम स्वरूप इनकी शक्तियां व्यर्थ होगी तथा उच्च शिक्षा में विषय का ज्ञान का स्तर भी गिर जाएगा। और आयोग में उच्च स्तर पर भाषा के अध्ययन के अनिवार्य नहीं बनाया है, पर दो भाषाओं का अध्ययन के लिए सुझाव जो है दिया है। देखो, इस आयोग ने कहा कि ठीक है, आप लोग त्रिभाषा सूत्र को लागू कर लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उच्च स्तर के ऊपर जो है इस लैंग्वेज को जो है ना लगाया जाए कंपलसरी, क्योंकि बच्चे जो है एक और लैंग्वेज सीखने को क्या मानेंगे, बर्डन मानेंगे, और जिससे क्या है वो ठीक से उस चीज़ को पढ़ नहीं पाएंगे, उस चीज़ का जो परिणाम जो है वो अच्छे नहीं रहेंगे, उनकी जो पढ़ने की जो शक्ति है वो क्या होगी, वो दूसरे कामों में लगनी चाहिए, जबकि वो क्या होगी, वो भाषा सीखने के अंदर लगेगी। तो ऐसा इन्होंने कहा, और इन्होंने ये भी कहा कि दो भाषा का अध्ययन ठीक है वो करवाओ आप लोग, लेकिन जो है ये कंपलसरी ना किया जाए। ठीक है, नेक्स्ट आगे बात करते हैं। देखो तो भाई यही था आप लोगों के लिए त्रिभाषा फॉर्मूला। त्रिभाषा फॉर्मूला आप लोगों ने क्या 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 पढ़ा कि त्रिभाषा फॉर्मूले की जो आवश्यकता है वो क्यों पड़ी, यानी कि इसका इतिहास क्या रहा है, उसके बाद इसके लागू करने के अंदर क्या क्या समस्या आई है, ठीक है। उसके अलावा 1964 से 66 के कोठारी आयोग ने इसके लिए क्या कहा, 1952 और 53 में आए मुदालियर आयोग ने क्या कहा, और 1948 और 49 में आए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने इसके बारे में जो है क्या क्या बातें जो है इसके अंदर कही गई है। सिंपल लैंग्वेज आप लोग इतना समझोगे, त्रिभाषा फॉर्मूला क्या है कि आप लोगों को विद्यालय स्तर पर जो है तीन भाषाएं सिखाना इसका मुख्य उद्देश्य था। पहला क्या कि मातृभाषा आप लोगों को आनी चाहिए, कि जो हम लोग शिक्षण कर रहे हैं वो किसके अंदर होना चाहिए, मातृभाषा के अंदर होना चाहिए, मातृभाषा आप लोगों को आनी चाहिए। दूसरी बात कही गई कि जो हिंदी भाषी राज्य है, हिंदी भाषी राज्य, जिन राज्यों के अंदर हिंदी बोली जाती है, हिंदी भाषी राज्य, वहां पर कोई अन्य भारतीय भाषा जो सिखाई जाए, और जहां पर हिंदी नहीं बोली जाती वहां पर जो है हिंदी को जो है सिखाया जाए। और तीसरा, कोई भी जो यूरोपीय जो भाषा है, कोई भी यूरोपीय संघ की जो भाषा या फिर अंग्रेजी जो है वो आप लोगों को आनी चाहिए। तो इस तरीके से तीन लैंग्वेजेस को क्या किया जाए यहाँ पर आप लोगों के लिए शुरू किया जाए। तो इसी को त्रिभाषा फॉर्मूला जो है वो कहा गया है। ठीक है, तो आज के लिए जो हम लोग यही पढ़ते हैं, कल हम लोग फिर नए टॉपिक से शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।